madhya pradesh में सत्ता की बागडोर मोहन यादव के हाथों में है। मोहन यादव उज्जैन दक्षिण से चुनकर विधानसभा में जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि महाकाल की नगरी के राजा कहलाते हैं महाकाल, और ऐसे में madhya pradesh के राजा के तौर पर अब मोहन यादव काम करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन ये एक मान्यता है कि महाकाल जहाँ के राजा हैं वहाँ पर कोई दूसरा राजा रात नहीं बिताता है। और यही वजह है कि कोई भी प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, वो उज्जैन में रात नहीं बिताते। लेकिन अब मोहन यादव के साथ समस्या इस बात को लेकर है कि वो madhya pradesh के राजा के तौर पर काम कर रहे हैं और महाकाल की नगरी में वो निवास करते हैं। तो क्या राजा के तौर पर अब वो उज्जैन की नगरी में निवास कर सकेंगे? इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ महाकाल मंदिर के पुजारी भी हमारे साथ मौजूद हैं। पुजारी जी, जो मान्यता है अभी तक, आपको क्या लगता है कि अब किस तरीके के हालात बनेंगे? क्या रात गुजारने की स्थिति में होंगे मोहन यादव?
बहुत अच्छा प्रश्न करा आपने, धन्यवाद आपको। देखो, महाकाल के राजा तो महाकाल ही है, उज्जैन के राजा, madhya pradesh के राजा, भारत के राजा, राजा तो राजा ही है। अब वो प्रजा के अंतर्गत चुन के गए हैं वो, है ना। तो राजा तो लोगों की मत, मत के हिसाब से वो गए राजा, लोगों ने मत दिया है तो चुन के गए राजा वो। अब राजा जो अपने हमारे यहाँ जो पूर्व में जो बना है सर्किट हाउस वगैरह, ये उज्जैन के बाहर ही बना हुआ है, है ना।
अच्छा, हम्म
शुरू से ही ऐसा मान्यता है कि राजा महाकालेश्वर राजा, दूसरा राजा रात नहीं रुक सकता था। इसी मान्यता के हिसाब से हमारे यहाँ सर्किट हाउस वगैरह बने। पहले उज्जैन बहुत छोटी थी, अब धीरे धीरे विस्तार होता गया उसका, अनेक मार्केट बन गए, गलियां बन गई, छोटे दरवाजे।
नहीं, लेकिन सर्किट हाउस में रह सकते हैं, लेकिन यदि उज्जैन के अंदर उनका निवास आता है तो क्या वहां पर रात गुजार सकते हैं वो?
अगर वो जनता के हित के लिए, वो जनता की सेवा के रूप में अगर मान्यता है तो वो रह सकते हैं, क्योंकि वो लोकल व्यक्ति है, यहीं के व्यक्ति है, जनता की सेवा करने के हिसाब से आए वो।
हम्म हम्म हम्म
राजा तो अपनी राजा अपनी जगह है, बाकी जो जनता के हित के हिसाब से आए तो वो रात रात रह सकते हैं, क्योंकि उनका घर भी यहीं है और उन्होंने भी कई राजाओं को यहाँ आते हुए देखा हुआ। वो राजा रहते नहीं है, बस ये राजा वहाँ उज्जैन में एक ही है, बाकी वो जनता के हित के हिसाब से, जनता के सेवक के हिसाब से वो रह सकते हैं यहाँ पर।
सेवक के तो लेकिन पुजारी जी, ये भी रहा है कि जो मुख्यमंत्री रहा हो या मंत्री रहा हो, उसने यहाँ पर रात गुजारी हो तो उसके बाद उसकी सत्ता चली जाती है। क्या मोहन यादव को इस तरीके का कोई दंश झेलना पड़ सकता है क्या भविष्य में?
नहीं नहीं नहीं, ये जो आप जो बोल रहे हो ये बिल्कुल गलत है।
हम्म
किंवदंती है कि हाँ राजा राज नहीं करता है, बाकी किंवदंती रह गई है।
हम्म
अब यही व्यवस्था बदल गई है, व्यवस्था के हिसाब से आदमी को चलना पड़ता है।
हम्म
व्यवस्था अगर के हिसाब से नहीं चलेगा तो आदमी फेल भी हो जाता है।
हम्म
और भगवान महाकालेश्वर सबकी रक्षा करते हैं, ऐसा अनिवार्य नहीं कि उनकी वो सत्ता चली जाए या राज ऊपर चले जाए, ऐसा कोई वो अपने मन में सोच सकते हैं, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। भगवान भगवान किसी का नुकसान नहीं करते।
ऐसा ऐसा भगवान किसी का नुकसान नहीं करते, लेकिन यदि आपको लगता है क्या इसके लिए कोई विशेष पूजन अर्चना की भी जरूरत पड़ेगी क्या? महाकाल के दरबार में कोई विशेष पूजा अर्चना भी हो सकती है क्या इसके लिए?
नहीं, इसके लिए कोई विशेष पूजन की जरूरत नहीं। आप अपने आप में ओम नमः शिवाय का भजन करें, वो महामृत्यु की जप करें, महाकाल को नमन करें, यही सबसे बड़ा रक्षा सूत्र है। इसके लिए कोई विशेष पूजन, वो तो आते रहेंगे जाते रहेंगे, अब वो हर वक्त कहाँ से पूजन कराएंगे। ये अब
लेकिन लेकिन आ, आ, अब आप लोगों की उम्मीदें ज़्यादा बढ़ गई होंगी, क्योंकि आ, खुद मोहन यादव उज्जैन से चुनकर आते हैं। ऐसे में महाकाल लोक का पहला चरण पूरा हो चुका है। जनता जिस तरीके से आ रही है, आपको लगता है क्या पूरे उज्जैन शहर का विकास दोगुनी रफ्तार से हो सकेगा? कुछ उम्मीद आप अपने नए मुख्यमंत्री से लगाकर बैठे हैं?
उज्जैन में अनेक समस्याएं हैं। वो जो भी मुख्यमंत्री, ये तो हमारे घर के आदमी बने हैं मोहन यादव जी, दूसरे मुख्यमंत्री बनते हैं उनसे भी हम आशा करते हैं कि उज्जैन का विकास होना चाहिए। वर्तमान में जो मोहन यादव जी बने हैं तो उज्जैन के लिए और अति आवश्यक है उज्जैन का विकास होना। आप यातायात व्यवस्था देख लो, वो महाकाल महाकाल लोक देख लो आप, महाकालेश्वर की भीड़ देख लो आप। यहाँ तो नियंत्रण करना जरूरी है। आगे आगे अगर इतना नियंत्रण नियंत्रण नहीं करा तो कभी भी कोई हादसा हो सकता है। पूर्व में पच्चीस तीस साल पहले यहाँ हादसा हो चुका था, और अठारह तीस जने यहाँ पर शांत हो गए थे। अगर कंट्रोल नहीं करा तो कभी भी कोई हादसा हो सकता है। और भगवान चाहेगा तो अच्छा से अच्छा उन्नति होगी।
गर्भ गर्भगृह तो के साथ तो कोई छेड़छाड़ हो नहीं सकती, लेकिन अंदर श्रद्धालु जो हैं वो पहुंच सकें और किसी तरह की घटना भविष्य में ना हो, इसके लिए क्या जरूरी लगता है कि आप नए मुख्यमंत्री के सामने मांग रखेंगे कि इस तरीके से विकास हो?
पहली बात तो है कि अंदर घर पर में जाना अपन सोच नहीं सकते हैं। प्रैक्टिकल अगर सोचे, अभी वर्तमान में एक लाख पब्लिक आ रही है, अब एक लाख एक लाख पब्लिक बाहर से दर्शन कर रही है, कितनी तकलीफ पड़ रही है। अब घर बगैर की अब विचार करें तो लाइन का शिप्रा शिप्रा नदी तक चली जाएगी और लोगों को कितनी तकलीफ होगी। इस बीच में किसी का अटैक आ गया है, किसी का जीव घबरा गया, तो उसके उसका वो कौन जिम्मेदारी कौन रहेगा। इसलिए अभी लगता नहीं कि अभी घर घर में चालू होगा प्रवेश। इसके अलावा मंदिर की व्यवस्था, मंदिर की समिति यानी हमारे मंदिर प्रबंध समिति बनी हुई है, उनके ऊपर है कि वो क्या निर्णय करते हैं।
तो मंदिर प्रबंध समिति को भी फैसला करना है, लेकिन नए मुख्यमंत्री मोहन यादव के ऊपर भी इस बात की जिम्मेदारी होगी कि महाकाल की नगरी से चुनकर आने की वजह से वो महाकाल का विकास, यानी कि महाकाल लोक दो का तो विकास करें ही, लेकिन जो दूसरी समस्याएं उसकी तरफ भी वो ध्यान दें, ताकि यहाँ पर आने वाले श्रद्धालु आसानी से महाकाल नगरी के दर्शन कर सकें। उज्जैन से लोकमत के लिए अनुराग श्रीवास्तव की रिपोर्ट।